एक कार को तैयार होने में कितना समय लगता है और एक कार को डिलीवर, एक कार कितने साल सेवा देती है? कितने साल लगता है एक कार को बनने में? एक कार बनने में कितना समय लगता होगा? तो मैं विसनगर में पूछ रहा था तो किसी ने कहा एक दिन। तो हो सकता है एक दिन में एक कार बन रही हो, हफ्ते में बन रही हो, महीने में बन रही हो, लेकिन एक, एक कार कितने साल सेवा देती है? पंद्रह साल ऑफिशियली। एक आदमी को तैयार होने में कितना समय लगता है? अभी की स्थिति को देखें तो लगभग तीस साल एक आदमी को लग जाता है, पच्चीस साल की एजुकेशन, और जब तक वो पाँच साल किसी जॉब में रह के कुछ काम नहीं कर लेता है तब तक वो कॉन्फिडेंस नहीं आता है कि मैं किसी लायक हुआ। हम लोग इंजीनियरिंग करके निकले तो हमको कुछ समझ में नहीं आया कि हम किस लायक हो गए। पाँच साल जब जॉब कर लिए तब थोड़ा सा कॉन्फिडेंस आया कि चलो कुछ कर सकते हैं। तो तीस साल मान के चलिए। तो आदमी वो मशीन है जिसको तैयार होने में तीस साल लगता है और जो तीस साल डिलीवर करता है। फिफ्टी फिफ्टी का रेशो, फिफ्टी फिफ्टी का रेशो। इसका मतलब है एक आदमी का तैयार होना कोई बड़ी घटना है, उसके लिए क्या इन्वेस्ट होने की जरूरत है वो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। तो एक आदमी यदि ठीक से तैयार नहीं हुआ तो क्या होगा? एक आदमी ठीक से तैयार नहीं होगा तो उसको कौन-कौन भुगतेगा? उसकी बीवी भुगतेगी, उसके बच्चे भुगतेंगे, उस, है ना, समाज भुगतेगा, नेचर भुगतेगा। एक आदमी ठीक से तैयार नहीं हुआ तो उसकी कीमत पूरी कायनात चुकाती है, और एक आदमी ठीक से तैयार हो गया तो पूरी कायनात खुशी मनाती है। एक आदमी ठीक से तैयार नहीं हुआ तो पूरी कायनात रोती है, एक आदमी ठीक से तैयार हो गया तो पूरी कायनात खुशी मनाती है। तो दोस्तों, इसलिए आदमी का तैयार होना बड़ी घटना है या तैयार आदमी को यूज करना बड़ी घटना है? क्या लगता है? आदमी का तैयार होना बड़ी घटना है या तैयार आदमी को यूज करना बड़ी घटना है? आदमी का तैयार होना बड़ी घटना है। यदि आदमी का तैयार होना बड़ी घटना है तो क्या हमने उसको उस सिंसियरिटी के साथ में सोचा है? हमने अपने बच्चे पैदा करके भाजपा कांग्रेस को दे दिए, तुम देख लेना हम पैसा कमाने में बिजी हैं, हम माँ बाप केवल पैसा कमाने में लगे हैं, मेरा बच्चा कैसा तैयार हो रहा है, कैसा तैयार होने की आवश्यकता है, क्या ऐसा समाज के रूप में हम मिलके सोच रहे? ऐसा हम नहीं सोच रहे।
तो इसका अर्थ ये हुआ, तो यदि किसी एक व्यक्ति को ये समझ में आ गया, यार आदमी का तैयार होना बड़ी घटना है, सारी ताकत आदमी तैयार करने पे लगा दो, सारी ताकत आदमी तैयार करने पे लगा दी, तो बाकी सब कुछ अपने आप ठीक हो जाने वाला है। अभी भारत सरकार का दो परसेंट एजुकेशन में जाता है, सभी स्टेट गवर्नमेंट्स का छः से आठ परसेंट एजुकेशन में जाता है, लेकिन आज एक माँ बाप के लिए सबसे बड़ा खर्च उनकी ज़िंदगी में उनके बच्चों की एजुकेशन है। और आज एजुकेशन की ये स्थिति है, हमारी एक बेटी बैंगलोर बैंगलोर या कहीं से बहुत डिज़ाइन का कोई बहुत अच्छा कोर्स करके, है ना, मान लीजिए मुंबई में नौकरी करती है, तो अभी स्थितियाँ ये है कि तीस हज़ार की सैलरी मिलती है और मुंबई में रहने का खर्चा साठ हज़ार है, तो परिवार तीस हज़ार रुपये हर महीने घर से भेजता है। पहले तो एजुकेशन को ही स्पॉन्सर कर रहे थे, पहले तो एजुकेशन के लिए पैसा दे रहे थे, अब जॉब करने के लिए भी पैसा घर से देना है। तो जितना पैसा एक माँ बाप शुरू से आखिर तक बच्चे की एजुकेशन में खर्च करता है, यदि सारे को जोड़ दें तो उसके ब्याज से वो ज़िंदगी भर आराम से रह लेगा। तो इसका अर्थ ये हुआ, इसका अर्थ ये हुआ कि आदमी का तैयार होना बड़ी घटना है, आदमी को तैयार करना बड़ी घटना है। और पूरी नेचर में देखेंगे तो कुत्ते बिल्ली को तैयार करने के लिए अलग से ट्रेनिंग नहीं है, केवल आदमी ही वो चीज़ है जिसकी हर चीज़ पे ध्यान देना होता है। मानव का बच्चा पैदा हुआ और किसी ने ध्यान नहीं दिया तो मर ही जाएगा, ये पक्का है। पशु का बच्चा पैदा होता है, उस पर कोई ध्यान ना दे तो भी वो जिंदा रह जाएगा, इसकी अधिकतम संभावना है। तो दोस्तों, मानव की कहानी जिस तरह की है, उस तरह की कहानी में जिस तरह का उस पर ध्यान देने की आवश्यकता है, जिस तरह से उसको नर्चर करने की आवश्यकता है, जिस तरह से एक मानव को तैयार होने में परिवार और समाज की भूमिका होने की ज़रूरत है, उसकी चर्चा इन आठ दिनों में हम करेंगे।